वेरी गूड इवनिंग, वेलकम टू विचेपथ एजूकेशन पालंपूर, हमारी जनल साइंस की स्पेड क्लास में आप सभी का वेलकम है, आज केमिस्ट्री के कुछ वन लाइनर इंपोर्टेंट कोईशन डिसकस करेंगे, जो की हमारे मिक्स कोईशन रहेंगे, किसी भी पर् अंसर होता है, उन कोईशन को हम अब डिसकस करने जा रहे हैं, सो मिनिमम आपके 50-60 कोईशन आज हम कवर करेंगे, इससे ज़्यादा भी आपकी हो सकते हैं, तो इसके आप साथ साथ में नोट्स आप जरूर बना लीजिएगा, कुछ कोईशन हमने क्लास में भी डिसकस कर लि है, उसका यूज किया जाता है मशीनों में सनेह के रूप में, as a lubricant जो है वो मशीनों में उसका यूज किया जाता है, next, aspirin is obtained from latex tree, aspirin जो होती है, वो latex नाम के एक ट्री होता है, एक पेड है, उससे प्रापत की जाती है, next one, iconic compound conduct electricity when dissolve in water and they are soluble in water and also called crystalline solid, तो जो ionic compound होते हैं, ionic yogic जो होते हैं, वो पानी में घुलने पर, वो क्या करते हैं, electricity को conduct कर लेते हैं, क्यूंकि ions की वज़े से उसमें electricity का flow हो जाता है, और ये पानी में फिर घुल जाने के बाद, इसको crystallite host भी कहा जाता है, crystalline solid भी इसको कहा जाता है, next one, father of modern chemistry, ये करवाया हुआ question है, आधुनी करसाइन विज्ञान के जो जनक है, वो लेवोसियर को जाना जाता है, जिनके द्वारा oxygen की जो है, खोज की गई थी, next one, cathode ray consists beam of electron, जो cathode ray होती है, उसमें किस चीज की, वो किस चीज का एक beam है, electron का proton ये neutron का, जो cathode ray है, वो consist करती है, electron को, electrons की किरण को cathode ray कहा ज जाता है, अगला question है, nucleus of an atom, consist of, जो nucleus होता है, उसके अंदर क्या चीज होती है, आपको बताया है, पहले भी जो nucleus है, नाविक है, जो परमानू का, उसके अंदर जो है, वो neutron होते हैं, और साथ में जो है, वो proton होता है, और उसको बाहर जो है, वो electron के, L, MN shell में revolve करते रहते है तो proton and neutron, proton was discovered by Rutherford, proton की खोज जो है, वो Rutherford ने की, कई बार Rutherford option में ना होके, गोल्ड स्टिन होता है, तो आप उसको भी tick कर सकते हैं, कोई एक ही option वहाँ पे आपके लिए होगा, proton की discovery जो है, वो Rutherford के द्वारा की गई, लेकिन कई बार question में Rutherford option में नहीं होता है, गोल्ड स्टिन होता है, तो आप गोल्ड स्टिन को भी tick कर सकते हो, next one is swimmer, find it easier to swim in sea water, then plain water, तो किस कारण होता है, कि एक जो तेराख है, जो पानी में, जो समुदरी पानी होता है, उसमें आसानी से तैयर सकता है, as compared to simple water, तो ऐसा इसलिए होता है, क्योंकि जो समुदर का पानी है, वो खारा होता है, और उसका घनत्व जादा होता है, उसकी density जादा होती है, इस वज़ए से हमारी बोड़ी जो है, वो फ्लोट कर जाती है, उस पानी में, next one, an electric iron has heating element made of nichrome, जो घर में प्रेस होता है, जिससे कपड़ों को हम प्रेस करते हैं, विदुत इस तरी उसको कहा जाता ह जैते हि mínimoard, तो उसके अंदर, जो element डाला होता है, वो होता है, नाइक्रों, नाइक्रों का element होता है, जिससे वो heating effect शो करता है, नाइक्रों का use जो है, वो इलेक्टिर्क रोड में भी किया जाता है, जिससे हम पानी गरम करते हैं, और heating element है, इनका mostly used किया जाता है, next one heaviest naturally occurring element of periodic table is uranium अवर्त सांडी का प्राकृतिक रूप से पाया जाने वाला सबसे भारी तत्व कौन सा है हमारा जो periodic table है उसमें सबसे भारी तत्व जो है लेकिन natural form में natural form में बतायागा सबसे भारी तत्व तो वो है uranium और यह जो होता वो एक radioactive material है next one pungent smell of garlic is due to sulfur compound जो लसुन की तीखी गंद होती है या प्याज के अंदर जो एक तीखी गंद हमें लगती है वो sulfur के कारण आती है यह question भी आपको करवाया गया है next white phosphorus is stored underwater white phosphorus जो होता है सफेद phosphorus जो होता है उसको पानी में store करके रखा जाता है वैसे जो sodium है उसको मिट्टी के तेल में store करके रखते है kerosene oil में उसको रखा जाता है तो वैसे जो white phosphorus है उसको पानी के अंदर रखा जाता है ताकि वो जल्दी reactor ना कर सकी next one mercury is also known as quicksilver mercury यानि कि जो पारा है उसको quicksilver के नाम से भी जाना जाता है यह इसका nickname है quicksilver वो जो है वो mercury से हम जानते है next one red phosphorus present at the tip of matchstick जो red phosphorus होता है उसका use किया जाता है माचिस की तीली में हम माचिस की तीली को जब जलाते हैं तो उसके आगे एक red color का powder की form में एक लेप जो है वो उसमें लगाया जाता है तो वो जो stick है उसमें वो जो red color का होता है या brown color का जिससे वो आग जलती है तो वो red phosphorus होता है उसकी बज़े से वो आग जो है जलती है next one magnesium burn with darkling white flame जो magnesium होता है वो चमकदार सफेद रोशनी के साथ जो है जलता है यह कई बार question आपके लिए पूछा जाता है कौन सी रोशनी जो है वो शो करता है next one है sodium benzoate is used as food preservative food preservative जो खादे परी रक्षक होते है यानि कि खाने को थोड़ा लंबे समय तक चलाने के लिए sodium benzoate का यूज किया जाता है कि वह direct पूछ लिया जाता है कि इसमें से कौन सा option है जो यूज किया जाता है लेकिन अगर हम घर में आज कोई सबजी बनाते हैं आज पनीर की अगर कोई सबजी बनाई तो फ्रिज में जादा से जादा 5-6 दिन रह पाएगी उससे जादा एक महिना दो महिने तो चल नहीं सकती वो खराब हो जाएगी लेकिन कुछ ऐसी चीजें होती है जैसे अचार है चटनी है कोई तो उसमें सोडियम बेंजोएट का यूज किया जाता है जो फर्टिलाइजर हम खेतों में फैंकते हैं जो उर्वर्ख होते हैं उसको बनाने में पोटाशियम का में यूज किया जाता है next one fluorine is the most electronegative element of the predictable जो अवर्थ शार्णी है उसमें सबसे अधिक जो electronegative element है सबसे अधिक विद्ध रिनात्मक तत्व है वो है fluorine काफी बार एक्जाम में ये question पूछा गया है और अगर electro positive की बात करें तो जो सबसे ज़ादा electro positive है विद्ध धनात्मक तत्व है वो है फ्रांसियम फ्रांसियम जो है वो predictable में सबसे ज़ादा electro positive element है next one भुपाल गैस ट्रेजटी जो हुई थी वो 1984 में हुई थी बुपाल गैस ट्रेजटी जिसमें जो गैस लीक हुई थी उसका नाम था मिथाइल आइसोसाइनेट मिथाइल आइसोसाइनेट मिथाइल आइसोसाइनेट और यह हुआ था दो दिसमबर को दो दिसमबर 1984 को हुआ था इसलिए दो दिसमबर को national pollution control day भी मनाया जाता है यह जीके की form में आपसे के बार question पूछा जा सकता है next one a powerful eye irritate present in smog is तो जो smog होता है जो धुंद होती है या फिर धुंगा होता है उसके अंदर ऐसा कौन सी चीज होती है जिससे हमारी eyes में जो है वो जलन पैदा होना शुरू हो जाती है तो वो है paroxy acetyl nitrate paroxy acetyl nitrate जो है वो इसका right answer रहेगा वो आंखों में जो है वो हमारे इसमें जलन जो है वो पैदा करता है और इसका use जो है वो mostly किया जाता है कई बार इस compound का use जो है वो किया जाता है जैसे कहीं पर पुलिस के दौरा जो है वो कोई नाका लगाया गया है या कोई भूखड था जो है वो वहां पे अगर हो रही है वहां पे लोग नहीं मान रहे है तो कई बार वहां पे डंडे से उनकी पिटाई भी करनी पड़ती है पानी के गोले भी फैंके जाते है इस gas इस compound का भी यूज किया जाता है ताकि उनकी आंखो में जलन पादा हो नेक्स्ट है प्लास्टिक इसटाइप ओफ तो प्लास्टिक क्या है एक पॉलिमर है chemistry में, last section में हमने discuss किया था प्लास्टिक का भी यह पॉलिमर है प्लेटिनम जो है उसको वाइट गोल्ड कहते हैं सफेद सोना जो है वो प्लेटिनम को कहा जाता है पेट्रोलियम जो है वो हाइडरो कार्बन का मिक्षर है ये कुछ कुछन हमने पहले ही डिसकस्ट जो है वो कर लिए है नेक्स्ट वन है और आशिटिक लिए सेलिसलिक एसिड आम्तोर पर दर्द निवारक के रूप में यूज किया जाता है मैंने पिछले कल आपको कराया था पिछले कल की क्लास में या फिर एक इसिलिक एसिड भी उसको कहा जाता है यह पेन किलर के साथ-साथ वह एक जैसे उसमें जो आती हो इसी एसिड की वज़ा से आती है इसे इसड का मोसली जो है वह यूज किया जाता अगर आपके पास घर में कोई भी अगर ऐसी कोई एक पें रिलीफ अगर कोई जल ह है वो आपको वहाँ पर देखने को easily मिल जाएगा next one है iron is commonly used for making an electromagnet लोहा जो है वो विद्द चुम्बक बनाने में use किया जाते है electromagnet को बनाने के लिए हम iron का use कर सकते हैं next one hyalite commonly known as rock salt healite जो है उसको अन्य नाम से जाना जाता है जिसका रॉक salt जो संदा नमक होता है उसको healite के नाम से भी जानते हैं और जो common salt है हो healite से ही हम निकालके लेकर आते जो खने वाला नमक है rocks salt को हम डाइरेक्ट निहीं खहा सकते संदा नमक आजकल तो नहीं जरूरी है इसलिए हम सेंदे नमक का यूज नहीं किया जाता है गाय भैंस जो पशुओं को नमक दिया जाता है वो सेंदा नमक दिया जाता है next one is zenon जो है उसको stranger gas भी कहा जाता है zenon जो है उसको stranger gas भी कहते है रियोन is also known as artificial silk रियोन जो है उसको कृत्रिम रेश्यम के रूप में भी जाना जाता है next one है bulletproof screen जो होती है bulletproof screen वो किस चीज की बनाई जाता तो rainfall glass है एक टाइप है ग्लास का rainfall glass उसका यूज किया जाता है bulletproof screen को बनाने के लिए जैसे कि कोई एक सभा हो रही है तो मान के चलते हैं वहां पर भारत के परधान मंत्री जो है वो speech देने जो है वो आये कई बार के होता है कि कोई ऐसा area वहां पर होता है जहां कि वो कमेटी है जहां पर भाशन देगे उनके आसपास एक शीशे का जो है वो चारों तरफ एक कमरा जैसे बना देंगे और यहां से माइक वो लगा देंगे और वो माइक जो है वो पूरा बहार उनको फिर सुनाई देगा प्रोडेक्शन के लिए वो जो ग्लास लगाया जाता है वो रेनफोर्ड ग्लास है बुलिट प्रूफ स्क्रीमिंग में यूज किया जाता है next one when quick lime is added to water heat is liberated जब पानी में बिना बुजा हुआ चूना मिला जाता है जिसको quick lime कहते हैं तो वो जो है वो गर्मी heat जो है वो बहार छोड़ देता है next nail remover जो होते हैं जो nail polish remover जो होते हैं वो acetone होता है acetone डालते हैं हम उसमें वो easily किसी भी paint को nail remover जो polish किया जाता है उसको easily क्या कर देते हैं हटा देते हैं next one geolight geolight is suitable for water purification geolight जो है वो suitable है water purification के लिए most important है chlorine का भी use किया जाता है bleaching powder का भी use किया जाता है zeolight का भी use किया जाता है पानी को purify करने के लिए next silicon used in manufacture of high voltage insulator अब silicon जो है वो क्या है एक semiconductor है आप ध्यान रखेंगे silicon जो है वो silicon germania में एक semiconductor है इनका use किया जाता है high voltage insulator में high voltage insulator को manufacture करने में silicon का यूज किया जाता है next chemical name of green vitriol is iron sulfate green vitriol जो है उसका chemical नेम जो है वो iron sulfate है iron sulfate next sodium silicate is the chemical name of quartz एक टाइप का पत्थर आए sodium silicate इसका जो chemical name है उसको quartz कहा जाता है काफी बार आपने सुना होगा यह chemistry में camphor can easily purify the process of sublimation camphor can easily purify by the process of sublimation इसको असानी से जो कपूर होता है घरों में पूचा के लिए उसको असानी से उधरबा पातन sublimation के process से हमें easily उसको purify कर सकते हैं अब sublimation क्या होता है हलका सा idea मैं आपको यहां पर देता हूँ हमारे पास basically तीन टाइप के मैट्रस जो है वो जाने जाते हैं सबसे पहले आता है solid then उसको अगर हम heat करते है तो liquid में change हो जाता है देन उसको और heat करेंगे gases में change हो जाएगा सबसे जो simple यहां पर example बनता वो बनता पानी का पानी का solid form में रखेंगे तो ice रहेगी ice को heat किया तो पानी में बदल गया यानि कि state change हो रही है जैसे heat कर रहे है state change होगी पानी को फिर से heat किया तो फिर वो किस में change हो गया vapors में change हो गया vaporization में वो change हो गया अब हमें यहां से यह पता चला कि जब भी हम matter को heat कर रहे है अगर उसको हम क्या कर देते जा रहे है तो वो अपनी state को क्या करता है चेंज कर लेता है अपनी state को change कर लेता है solid से liquid liquid से gas इस तरीके से change करता है जैसे अगर हम उसको cool down करना शुरू कर देते हैं तो gas से क्या आजाएगा liquid में आजाएगा liquid से फिर वो solid में change हो जाता है लेकिन कुछ ऐसे example भी यहां पर होते हैं जो direct solid से heat करने पर gas में change हो जाते हैं यानि कि बिना liquid वाली state में जाए वो direct gas में change हो जाते हैं तो जैसे कि घर में हम use करते हैं धूप पूजा के लिए यह फिर जो camphor है कपूर है उसका use करते हैं तो यह सारे इसके example है camphor को जलाया solid form है वो liquid में change नहीं होगा वो direct किस में change हो जाएगा gas में change हो जाएगा तो यह हमारी कुछ question थे कुछ और questions को हम discuss यहां पर करेंगे next question है the national chemical laboratory is located in जो भारत की रसाइनिक प्रयोग शाला है national chemical laboratory है वो पुणे में स्थित है कहां पे है पुणे में है महारास्ट्रा में next one है quicksilver is also known as mercury जो भी मैंने आपको कुछ ताइम पहले करवाया quicksilver को जो है वो पारा भी कहा जाता है mercury next one natural rubber is heated with sulfur in vulcanization process जो vulcan current प्रक्रिया होती है जो natural rubber है उसको थोड़ा elastic बनाने के लिए उसमें sulfur add-on किया जाता है आप ध्यान रखेंगे vulcanization में sulfur होता है और hydrogenation में hydrogen gas यूज की जाती है next one titanium dioxide is the chemical name of marble titanium dioxide जो है वो chemical name है किसका marble का ये काफी बार question जो है वो पूछा गया है देखी carbon का भी एक form जो है वो यहां पर मानी जाती है titanium dioxide यहां पर question में कुछ गलती titanium dioxide तो नहीं आएगा marble का titanium dioxide नहीं आएगा calcium carbonate आएगा यहां पर इसको थोड़ा सा आप correct कर लीजिएगा जो संग्मर्मर होता है marble यहां से मेरे से मिस्टेक होगी typing में जो marble होता है संग्मर्मर होता है उसका जो chemical name है वो calcium carbonate होता है जिसका formula होता है CaCO3 यह titanium dioxide नहीं आएगा यहां पर गलती है आप इसको correct कर लीजिएगा next question and deep blue color is imported to glass by the presence of cobalt oxide जो कांच में गहरा नीला रंग आता है मैंने आपको glass में color बताये थे green color बताये थे blue color बताये थे orange color बताये थे किसकी बज़े से वो कोई शीशे के अंदर जो है वो color दिया जाता है तो cobalt oxide की बज़े से उसमें जो है वो गहरा नीला रंग जो है वो आ जाता है dark blue color cobalt oxide की बज़े से आता है next one है anthracite coelay की एक ऐसी variety है जिसमें highest percentage of carbon होता है mostly आप 90 to 95% उसको रख सकते हैं और सबसे best form है coelay की quality wise next one henry baccaral discovered the radio activity radio activity की खोज है henry baccaral ने की थी इसलिए baccaral जो है वो also unit है radio activity के madam curie ने भी radio activity की खोज की इसलिए radio activity के unit curie भी जो है वो माने जाते हैं next one cooking oil can be converted into vegetable घी by the process of hydrogenation अभी मैंने आपको discuss किया था यह question था vulcanization process इसमें sulfur का use किया जाता है इसमें प्राकरतिक रबड जो natural rubber है उसका यह process है और जो vegetable oil है जो बनसपती घी में हम उसको change करते है vegetable घी में तो उसमें जो है वो hydrogenation process यूज करता है और hydrogen gas उसमें यूज की जाती है और आप ध्यान रखेंगे nickel जो है उसमें as a catalyst यूज किया जाता है next one है silver iodide is used to produce artificial rain अगर कृत्रिम बर्शा करवानी है कहीं पर बारिश नहीं हो रही है science की help से अगर हमें कहीं पर बारिश करवानी तो silver iodide का यूज किया जाता है next one lightest element of the universe जो सबसे हलका तत्व है वो है hydrogen जो सबसे बिलकुल light weight जो element है पूरे universe में वो है hydrogen और first number भी predictable में आता है germanium and silicon जो है वो most common example है किसके semiconductor के अभी मैंने आपको बताया भी था germanium and silicon silver nitrate is commonly used in boating ink यह भी मैंने आपको करवाया था question silver nitrate का use जो है वो boating ink जो होती है जो हाथों के ओपर एक उंगली के ओपर जो एक टिक लगाया जाता है कि हमने बोट दे दिया silver nitrate का use किया जाता है और भारत में जो सबसे पहली वार इसका use किया था 1962 में किया गया था मैसूर में यह आप धियान रखेंगे next hydrogen is the lowest density element and osmium is the highest density element hydrogen जो है वो सबसे कम घंतो वाला ततो है इसलिए वो क्या कर जाता है उपर float कर जाता है सबसे हलका है और जिसकी density जादा होगी वो सबसे भारी है osmium जो है वो सबसे भारी है लेकिन अगर natural की बात करें तो जो सबसे भारी है वो है uranium next silver bromide जो है उसका यूज किया जाता है photography में as a chemical की form में अब तो उसमें यूज नहीं किया जाता photography में लेकिन जो print किया जाता photography में आपको पता होगा पहले के time में उस photo को धोना पड़ता था फिर एक black color की उसमें से film निकाली जाती थी वो जो chemical यूज किया जाता था उसमें वो silver bromide अब तो printer का जमाना है डायरेक्ट हम फोटो कीशते हैं command देते हैं और जो ink उसके अंदर डाली जाती है उससे वह easily बाहर निकलाता photo तो silver bromide photography में यूज किया जाता है तो यह हमारे कुछ आज की class के one-liner question थे next हम इस class को एक बार फिर से next part में इसको continue करेंगे तो आप यहां तक इन जितने भी question अभी तक करवाए हैं mostly 50 question तो आपके यह हो गए हैं तो यहां तक आप जो हैं वो notes बनाके रखें ठीक है thank you